Sakhi Saheli.
सभी सखियों और श्रोताओं को Manjari Verma और नमस्कार।
Chanchal Verma का नमस्कार।
तो SAKHI SAHELI में बहुत बहुत सभी का स्वागत करते हैं और चंचल जी हम लोग भी काफ़ी समय बाद मिले हैं तो बस एक दूसरे का स्वागत कर लेते हैं।
हम्म। <laughs>
और देखिए मौसम तो बड़ा सर्द सर्द सा हो गया है ना, लेकिन हमारे विषय में थोड़ी सी सर्दी नहीं है, <laughs> जोश गर्माहट है।
जी। गर्माहट है, गर्माहट है।
तो सबसे पहले अपने विषय बता देते हैं कि आज हम लोग बात करेंगे बिना सोचे समझे भरोसा करना।
बिल्कुल, ये एक बड़ा मुद्दा है कि किसी भी अनजान अजनबी व्यक्ति पर भरोसा कैसे करें, क्यों करें और क्यों ना करें, कब करें, ये सब सोचने समझने वाली बातें हैं।
हम्म, बिल्कुल।
और हमारे जो भी सुनने वाले हैं वो इस बारे में ज़रूर कुछ बातें हमें लिख रहे हैं और और ज़्यादा लिखेंगे, विस्तार से बात करेंगे।
हम्म, जी।
दूसरी बात करेंगे कि जो हमारी ज़रूरतें हैं उस पर भी कहीं ना कहीं एक नियंत्रण ज़रूरी होता है।
हम्म।
हर चीज़ जो चाहिए वो तुरंत ही पूरी होनी चाहिए, ऐसा भी नहीं है।
यानी आवश्यकताओं पर नियंत्रण के बारे में हम बात करेंगे और चंचल गीत मंजरी में हम बात करेंगे रूप के बारे में, है ना।
और बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो इसके बाद हम लोग बात करेंगे नारियल की मलाई के फ़ायदे, क्योंकि मौसम ही ऐसा है तो नारियल की मलाई तो सब आ, खाते ही हैं, तो थोड़ा सा अपना इस्तेमाल भी कर लेंगे, है ना।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल भाई, सर्दियों के दिन होते हैं खाने पीने के, पूरी तरह से लुत्फ लेने के, तो इसके भी लुत्फ उठाएंगे।
हम्म।
फिलहाल बात करते हैं कि भरोसा बिना सोचे समझे करें ना करें, क्यों करें, कैसे करें, क्योंकि ज़िंदगी में इतने सारे उतार चढ़ाव मंजरी आते ही रहते हैं कि सामने वाले व्यक्ति समस्या से घबरा कर कई बार भरोसा कर बैठते हैं, आगे पीछे का सोचते ही नहीं हैं।
हम्म।
और ऐसे में होता ये है कि जो अजनबी है जिस पर हमने भरोसा किया है, हो सकता है वो हमारी कमज़ोरी का फ़ायदा भी उठा ले।
बिल्कुल बिल्कुल। और वहीं कभी-कभी क्या होता है कि कोई सही भी होता है तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं होती है, फिर फिर भी हम तो यही कहेंगे कि ज़रा सोच समझ कर भरोसा करें। जैसे चंचल क्या होता है कि चीनी और नमक दोनों के रंग एक जैसे सफ़ेद होते हैं, लेकिन दोनों का जो स्वाद होता है ना उसमें बहुत फ़र्क होता है।
हम्म।
और ऐसे ही लोग भी होते हैं, अपने आप को दिखाते कुछ हैं और अंदर से कुछ और होते हैं। ऐसी इसलिए बिना सोचे समझे बिना परखे किसी पर भी भरोसा नहीं करना चाहिए।
तो इसी तरह से हमारे सुनने वाले भी लिखते हैं कि SAKHI SAHELI के सारे विषय ही अच्छे हैं और बिना सोचे सोचे समझे भरोसा करना, इस पर वो लिख रहे हैं कि किसी को धन देना, किसी की को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपने से संबंधित कई अन्य कार्य भी हो सकते हैं।
हम्म।
बिना सोचे समझे किया गया भरोसा कई बार नुकसान भी दे सकता है। इसलिए किसी पर भरोसा करने से पहले उस व्यक्ति की अच्छी तरह से जांच परख कर लेनी चाहिए कि वो भरोसे के लायक है या नहीं।
हम्म, बिल्कुल सही बात लिखी है। और इसी तरह एक और संदेश में लिखते हैं कि भरोसा एक ऐसा शब्द है जिसके बिना जीवन में एक कदम भी आगे बढ़ पाना मुश्किल है। लेकिन ये भी सच है कि धोखे जैसे शब्द भी भरोसे के साथ ही यात्रा करते हैं। जहाँ विश्वास है वहीं अविश्वास भी होता है, इसलिए बिना सोचे समझे किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए।
इस बात पर मुझे एक बात याद आती है मंजरी कि भरोसा सब पर कीजिए लेकिन सावधानी के साथ, क्योंकि कभी-कभी खुद के दांत भी हमारी जीभ को काट लेते हैं।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा। और इसी तरह देखो चंचल, एक और संदेश हम पढ़ देते हैं कि बिना सोचे समझे भरोसा करना गैरों के लिए तो लगता है कि सोच समझ कर करें, पर अपनों पर भी सोच समझ कर भरोसा करना पड़ता है, तो फिर वो अपना कैसा। पर ये भी सही है कि भरोसा ज़्यादातर हम अपनों पर ही करते हैं और वहीं अपने भरोसे को तोड़ते भी हैं। समाचार पत्र, सोशल मीडिया से जो भी बातें सुनने में आती है तो यही लगता है कि अपनों पर भी सो भरोसा सोच समझ कर ही करना चाहिए। काहे ना वो अपना खून, चाहे मतलब वो अपना खून का रिश्ता हो, गैरों का दिया हुआ दर्द तो आप सहन कर सकते हैं, पर जब अपने आप का भरोसा तोड़ते हैं तो वो मौत से बढ़कर बड़ा दुखदाई होता है।
हम्म हम्म।
बिल्कुल इन्होंने जी।
इस बात पर देखिए मंजरी जी, मेरा विचार ऐसे हैं कि जैसे भी आपने कहा कि अपने ही कई बार दिल तोड़ देते हैं या अपनों से जब हमें ठेस पहुंचती है तब हम कहाँ पहुंचते हैं?
हम्म। हम्म।
सोशल मीडिया पर।
हम्म।
और ज़रूरी नहीं कि सोशल मीडिया पर अगर हम जाकर कोई दोस्त बनाते हैं या किसी से जान पहचान अपनी बढ़ाते हैं तो वो अजनबी भी हमारे लिए सही साबित हो।
हम्म।
सही हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ जांचने परखने के कोई पैमाने हमारे पास नहीं हैं।
बिल्कुल सही बात है। हम्म।
तो ऐसी जगह जब आप अपनी कुछ चीज़ें अगर साझा कर रहे हैं तो जो बहुत निजी बातें हैं, ख़ास तौर पर अपना फ़ोन नंबर, अपना पता, अपनी बहुत निजी बातें, ये कभी साझा ना करें, क्योंकि यहाँ भी आपकी भावनाओं का दुरुपयोग हो सकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल हो भी जाता है। और कई बार हम उन लोगों पर भरोसा कर बैठते हैं जिसे जैसा कि हम जानते ही नहीं है, बिल्कुल अनजान है, कहीं मुलाकात हुई और दोस्ती कर ली और व्यक्ति सही नहीं है तो उसका खामियाजा भी भुगतना पड़ता है। जैसे अनजान नंबर, हम किसी को अनजान से रास्ते में मिले या ट्रेन में मिलते हैं, सफ़र करते दौरान मिलते हैं, तो बातों बातों में एक दूसरे को नंबर शेयर कर देते हैं या अपना सामान उनके भरोसे छोड़कर हम जाने लग जाते हैं कि एक मिनट रुके हम आते हैं।
हम्म।
तो अक्सर सफ़र के दौरान ऐसा होता है। तो उस समय अगर व्यक्ति सही है तब तो आपकी हर चीज़ सुरक्षित रहेगी, और कई बार नहीं हो पाता है तो सामने वाला भी आपका भरोसा तोड़ ही देता है।
कीमती सामान के साथ साथ कई बार तो ऐसा होता है कि हम अपने जो परिवार के बुजुर्ग हैं या बच्चे हैं उनकी जिम्मेदारी भी देते हैं, हमारी अम्मा बैठी हैं, आप ज़रा दो मिनट ध्यान रखिए, हम भाई रिक्शे का पेमेंट करके आते हैं या पानी की बोतल भर के लाते हैं, कुछ दुकान से सामान खरीद लाते हैं, तो वो व्यक्ति कितना भरोसेमंद है, क्योंकि कुछ पल पहले ही आप उससे मिले हैं और भरोसा करके अपनी जो जीवन की पूंजी है यानी आपके माता पिता या आपके बच्चे, आप उनको उस व्यक्ति के हवाले करके जा रहे हैं, तो ऐसा भरोसा आंख मूंद कर तो ना करें।
हम्म। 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 बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और कई बार ये भी है, देखा जाता है कि हम किसी अनजान जो है वो आता है और आपसे मदद चाहता है, आर्थिक मदद चाहता है जैसा कि, और पैसे के लेन देन के बाद मतलब आपसे ले लिया और हाँ दे जाऊंगा करके, और बाद में मालूम पड़ता है वो मुकर जाता है। तो इससे क्या होता है, आपने विश्वास भी किया और आपका भरोसा भी किया और आपको आर्थिक जो लॉस हुआ वो भी।
मुकरना तो छोड़े मंजरी, कई बार वो व्यक्ति हमें दोबारा उस स्थान पर नजर ही नहीं आता, ऐसा होता है।
हम्म, बिल्कुल ऐसे ही होता है। हम्म, तो भाई देखो, आंखों पर भरोसा मत कर, इन्होंने बोला है, लेकिन भाई भरोसा हमें अपने आँख, कान, सभी दिमाग पर सब पर रखना पड़ता है।
बिल्कुल कहते हैं ना, ये दुनिया बड़ी अजीब है, यहाँ भरोसा किया भी जाता है, भरोसा तोड़ा भी जाता है और ये दुनिया टिकी भी भरोसे पर ही है, लेकिन भरोसा ही हमारे कई बार कहते हैं ना कि चीज़ों को डगमगा भी देता है। और इस दुनिया में हम एक अजनबी की तरह आते हैं, फिर बहुत सारे रिश्तों से हम जुड़ते हैं। जिन, जिस घर में जन्म होता है हमारे लिए तो पहले माता पिता भी अजनबी हैं, फिर उनके साथ अपनापन बढ़ता है अलग अलग रिश्तों से हम जुड़ते हैं।
बिल्कुल।
और कहते हैं किसी तरह से ज़िंदगी आगे बढ़ती है, विश्वास बनता है, टूटता है, बनता है, टूटता है, ये बार बार हमारे साथ होती है।
बिल्कुल। हम्म। होती रहती है। और देखो एक चंचल संदेश आया है, उसमें लिखते हैं कि बिना सोचे समझे भरोसा करना, धन देने, किसी को महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी सौंपने से संबंधित या अन्य कोई भी कार्य हो बिना सोचे समझे किया गया भरोसा नुकसान दे सकता है। इसीलिए किसी पर भरोसा करने से पहले उस व्यक्ति की अच्छी तरह परख कर लेनी चाहिए ताकि वो भरो मतलब वो भरोसेमंद है भी या नहीं।
बिल्कुल, क्योंकि जो भले इंसान होते हैं या मीठे बोल बोलने वाले, दोहरे चरित्र वाले व्यक्ति होते हैं, उन पर कई बार विश्वास करके हम धोखा खा जाते हैं मंजरी जी।
हाँ।
लेकिन ये बड़ी आम बात है, इसलिए खुद पर भरोसा रखें, ये सबसे बड़ी बात है।
हम्म, और देखो एक संदेश में और लिखा है कि बिना सोचे समझे भरोसा करना वास्तव में आश्चर्यजनक है। कहा जाता है कि अक्सर ऐसा केवल आपसी प्रीत में हुआ करता है। सच भी है, इस मामले में लोग कहाँ सोचते हैं, सोचते समझते हैं। ये भी सुनने में आता है कि सोचकर जो किया जाए वो प्यार नहीं होता और बिना सोचे समझे भरोसा कर ले, लेकिन नहीं, भगवान पर भरोसा बिना सोचे सोचे समझे ही होता है। माँ सीता ने भगवान राम को कहाँ देखा, लेकिन बिना देखे भी सुना और भरोसा बनाए रखा। लेकिन लौकिक वस्तुओं के क्रय विक्रय आदि कर्मों में देखकर ही नहीं, अपितु ठोक ठाक कर ही भली भांति रखते हुए भरोसा करना अनिवार्य और अपेक्षित भी है। और इसी तरह अगले संदेश में भी लिखते हैं कि भरोसा पाने के लिए सारी उम्र लग जाती है, खो तो क्षण भर में जाता है, भरोसा बनाए रखना एक तपस्या से कम नहीं है।
बिल्कुल बात है, भरोसा यूँ ही किसी पर नहीं बन जाता।
हम्म।
भरोसा किसी का जीतना बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन बड़ा आसान होता है उसे पल भर में तोड़ देना।
जी।
तो अगर किसी ने आप पर भरोसा किया है तो ये भरोसा तोड़ने की हिम्मत या ज़रूरत ना करें तो बेहतर होगा।
हम्म।
इससे सामने वाले का जो जब मन टूटता है, दिल दुखता है, तो ये नुकसान बहुत बड़ा होता है। और कहते हैं ना कि एक अदालत वहाँ ऐसी भी है जहाँ इंसाफ सबको मिलता है, तो ये आपके साथ भी कभी हो सकता है।
बिल्कुल।
तो जो हम चीज़ बोते हैं वही आगे हमें मिलती भी है। तो आप अच्छाई बोइए तो आपको अच्छाई ही मिलेगी, और अगर आप धोखा और बेईमानी बोएँगे तो आपके साथ भी धोखा बेईमानी हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी तरह से जो हमारी ज़रूरतें बढ़ती जा रही हैं, बढ़ती जा रही हैं, कहीं ना कहीं जाकर उन पर एक नियंत्रण हमें ज़रूर लगाना होगा, क्योंकि ये ज़रूरतें भी हमें धोखा देती हैं, भाई बढ़ती जाएँगी और हम आर्थिक व्यय हमारी जेब पर डालते हैं तो जो कमाने वाला व्यक्ति है, हम ज़रूरतों की जो लिस्ट है वो बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन जो व्यक्ति कमा रहा है हम उसकी सोच ही नहीं रहे, उसका भरोसा हम तोड़ रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। यानी कि जो हमारी आवश्यकताएं वो बढ़ चढ़कर हो जाती नहीं, यानी कि आवश्यकताएं अनंत होती हैं और जो एक के बाद दूसरी आवश्यकताएं जन्म लेती रहती हैं और कई बार आवश्यकताएं इतनी बढ़ जाती हैं कि वो ना पूरी हो तो बेचैनी भी शुरू हो जाती है और तब आपके लिए मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ जो आपका मन है और शरीर है वो अस्वस्थ होने लग जाता है और ऐसे में ही आवश्यकताओं पर नियंत्रण करना बहुत आवश्यक हो जाता है, क्योंकि एक के बाद एक आवश्यकताएं हमारी जन्म लेती हैं।
हम्म।
एक चीज़ होगा तो लगेगा नहीं थोड़ा सा ये चीज़ भी हमारे पास हो जाए, है ना। किसी के पास एक अच्छा पहना तो देख के लगता है ये भी हो जाए, है ना।
हाँ, हमारे सुनने वालों ने भी कुछ लिखा है, लिखते हैं कि भाई साहब अगर यही हो जाए तो फिर मनुष्य देव की श्रेणी में ही आ जाएगा।
हम्म। हम्म।
आवश्यकता आवश्यकता तो आवश्यकता है। हम लोग तो संचय में विश्वास करने वाले प्राणी हैं, हमारे भविष्य संवरते रहें, इस लोभ में अपरिग्रह को सदैव ही त्यागने वाले जीव हैं। भले ही सुई लगाकर भोजन करना पड़े, लेकिन मजाल क्या कि उपवास करें। <laughs> और क्या कहें, अपनी आवश्यकता तो इतनी बड़ी हुई है कि हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी कभी दुखी ना हो, इस बारे में सोचकर भी इस चीज़ को भी चरितार्थ करने में, अपना जीवन यापन करने में सभी लोग लगे हुए हैं।
हम्म।
एक कथा है कि जो हमारी आवश्यकता से संबंधित है, जिसमें हमारे लोभ का भी जिक्र है। उसके अनुसार एक साधु झोंपड़ी बनाने की अभिलाषा से राजा के यहाँ पहुँचा। राजा को आश्चर्य हुआ कि साधु और झोंपड़ी। उन्होंने कहा कि सामने की ज़मीन है, शाम तक जितना दौड़ सकें आप सब आपका हो जाएगा। सुबह से लेकर शाम तक साधु लोभ में दौड़ता रहा और अंत में उसके लोभ का परिणाम ये हुआ कि उसने मात्र पाँच गज ज़मीन ही पा, पा सका वो।
यही कहते हैं ना कि <laughs> आवश्यकताएं बढ़ा चढ़ा ली। और चंचल एक संदेश में लिखते हैं कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु ना भूखा जाए। ऐसा हमारे बड़े कह गए हैं, ऐसा ही सोचा था, ऐसे ही लोग करते थे, पर आज तो आवश्यकताएं अनंत हो गई हैं और उसके लिए कुछ भी करने के लोग तैयार रहते हैं। मन और आवश्यकता को उतना ही उड़ाइए कि उड़ने के बाद जब नीचे आए तो बहुत तकलीफ ना हो। और बिल्कुल
बिल्कुल सही बात है। इसी इसी तरह से आवश्यकताओं पर लिखा है हमारे सुनने वाले ने कि आवश्यकताएं असीमित होती हैं, एक की पूर्ति होती है तो दूसरी तैयार हो जाती है।
हम्म।
इसीलिए जितनी चादर हो उतने ही पैर पसारने चाहिए। अगर हमने अपनी आवश्यकताओं पर नियंत्रण नहीं रखा तो मान के चलें कि हमारा विनाश भी तय है, हमारी बर्बादी तय है। ऐसा कई उदाहरण हमें अपने सामने ही देखने को मिल जाएंगे कि कई बार हम कर्ज लेकर अपनी ज़रूरतों को पूरा करने चलते हैं और कर्ज ना चुका पाने की स्थिति आगे चलकर बहुत ही ख़तरनाक बन जाती है।
बिल्कुल सही बात है। और कई बार होता है कि हम सभी की कुछ मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं, जैसे जीवन गुजारने के लिए भोजन, पानी, हवा और आश्रय की ज़रूरत होती है। बुनियादी ज़रूरतें तो यही हैं।
अब तन ढकने को वस्त्र और घर चलाने के लिए घर चलाने के लिए रोज़गार की ज़रूरत रहती है। लेकिन क्या होता है कि अ, हम प्रतिस्पर्धा की दौड़ में हो जाते हैं और हमें लगता है कि नहीं हमें इससे आगे और चीज़ें भी चाहिए। चाहे आपके रसोई की बात कर लो कि आपके पास सब कुछ है लेकिन फिर भी कुछ सामान बाज़ार में देखेंगे तो लगेगा ये भी हो जाए हमारे पास, ये भी हो जाए, तो क्या होगा कि खर्चे का जो बोझ है वो उसके ऊपर पड़ेगा जो मेहनत से कमा रहा है। है ना?
और इसी तरह से एक बड़ा विस्तारित सा बहुत मतलब विस्तार रूप में इन्होंने इस बारे में लिखा है आवश्यकताओं के बारे में, लेकिन इसे हम थोड़ा सा समराइज़ करके पढ़ते हैं, थोड़ा सा छोटा करके पढ़ते हैं।
हुँ। हुँ।
लिखते हैं कि आवश्यकताओं पर नियंत्रण कर रखने के लिए कुछ ज़रूरी बातों का पालन किया जा सकता है, जैसे ज़रूरी चीज़ों की पहचान करें, अपनी प्राथमिकताओं को स्पष्ट रूप से पहचानें, थोड़ी सी बचत करें, खर्चे को नियंत्रण में रखें, आवश्यक खर्च को अनावश्यक खर्च को कम करें, ज़रूरत की चीज़ों के बारे में योजनाएँ बनाएँ, थोड़ा संयम रखें, अपना बजट बनाएँ और अब सब चीज़ों को संगठन करके चलें।
हुँ। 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 चीज़ों का संगठन करें। बिल्कुल सही बात इन्होंने लिखी है कि आवश्यकताएँ इसी तरह से अगर हम करेंगे तो बहुत कंट्रोल में हो जाती है, है ना?
हम्म।
हम्म, तो देखो आवश्यकताओं की हम लोग बात कर रहे थे तो जी।
तो मंजरी, जो मूल आवश्यकताएं हैं हमारी, ये तो हम ये सभी जानते हैं कि हवा, पानी, रहने के लिए घर, पहनने के लिए अच्छे कपड़े, यही होते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ।
लेकिन इसके आगे जब हम बढ़ते हैं तो वो आवश्यकताएं नहीं, वो सिर्फ फिर भोग विलास की चीज़ें बन जाती हैं, जिसमें हमें लगता है कि बहुत सुंदर कार भी हो, सुंदर घड़ियाँ भी हों, बहुत सारे गहने भी हों, और जब हम दूसरों को देखते हैं इन चीज़ों को भोगते हुए तो कई बार हमारे मन में भी ये चीज़ें पनपने लगती हैं कि ये चीज़ें हमारे पास भी हों, और उन्हें देखकर जब हमारे पास नहीं होती हैं तो मन में हीन भावना घर करने लगती है, और यही हीन भावना हमें उकसाती है अंदर से कि उन चीज़ों को हम हासिल करें, चाहे उसके लिए हम कुछ भी गलत सही कर रहे हैं, यही यही तो हम मात खा जाते हैं और गलत कर बैठते हैं।
हुँ, बिल्कुल। हुँ। बिल्कुल। हुँ। और जब जब वो नहीं चीज़ें मिलती हैं तब क्या होता है, मन विचलित होता है, आपको रात की नींद ख़राब हो जाती है, आप सो नहीं पाते हैं ठीक से और ना तो आपको खाना खा पाते हैं। इसलिए आपके पास आवश्यकताएं जब आपके ऊपर हावी हो जाती है कि हर चीज़ आपको चाहिए चाहिए, तो क्या होता है कि आप बीमार होने लग जाते हैं।
हम्म।
तो ऐसे में क्या होता है, आप अपने आप को खुद को नियंत्रण करना सीखें कि भाई हमारी जितनी चादर हम उतनी ही चादर में अपने पैर फैलाएं, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, थोड़े से ही कम चलाना सीखें।
हम्म।
तो एक दिन देखिएगा अगर आप संतोष कहते हैं मन में संतोष अगर रखेंगे तो आपके पास एक दिन सब कुछ होगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ता है।
और हाँ, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। जब हम एक बीज बोते हैं तो जब वो बीज फूटता है, दो पत्ते निकलते हैं, धीरे धीरे वो पौधा बनता है, फिर वृक्ष बनता है, फूल लगेंगे, फल लगेंगे।
हम्म।
तो अगर हम इंतज़ार नहीं करेंगे, हम सोचेंगे आज बीज बोया और अभी हम फल खा लें, तो संभव नहीं ना।
हम्म।
तो धैर्य और इंतज़ार ये बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
तो आप बस मेहनत से अपना काम करते रहिए और नतीजे आपके सामने ज़रूर अच्छे आएंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और जब मन को हम कोई रोग लगा लेते हैं ना, तो हमारे चेहरे का ग्लो भी ख़राब हो जाता है और जो हमारी सेहत है ना उस पर भी बुरा असर पड़ने लगे।
हम्म। तो उसके बारे में बताने वाले हैं ना कि नारियल की मलाई जो है कहना चाहिए सेहत के साथ त्वचा की रंगत निखारती है और कई हेल्थ के बेनिफिट्स इसमें मौजूद होते हैं।
हाँ। <laughs>
इसमें फैट की मात्रा अधिक होती है लेकिन ये हानिकारक बिल्कुल नहीं होती है।
बिल्कुल, अगर हम तला भुना खाते हैं तो वो जो फैट है या वसा है वो कहीं ना कहीं जाकर हमारे शरीर में चिपकता है, हृदय को नुकसान पहुंचा सकता है, हमारी त्वचा पर भी कील मुहासे निकलते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो नारियल की मलाई है इसका जो वसा है या जो इसका फैट है वो एक हम कह सकते हैं कि सेहतमंद फैट की तरह हम सेवन इसका कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। क्योंकि इसमें देखो कार्बोहाइड्रेट कम और एवं एंटीऑक्सीडेंट की मा, भरपूर मात्रा होती है जिसके होने से ब्लड शुगर कंट्रोल करने वाला खाद्य पदार्थ बनता है और इसमें फाइबर की मात्रा भी खूब होती है जो पेट में काफ़ी समय तक भरा होने का एहसास कराती है और जिसकी वजह से क्या होता है कि भूख भी कम लगती है है ना?
इसी तरह से नारियल की मलाई में मंजरी जी पॉलीकेनॉल और एंटीऑक्सीडेंट जैसे तत्व पाए जाते हैं, जिसके होने से शरीर की जो कोशिका हैं वो उनका विनाश होने से, उनकी क्षति होने से बचती हैं वो, और इसीलिए कई तरह की जो क्रोनिक बीमारियां हैं उनसे हम बच जाते हैं।
हम्म। बिल्कुल, और नारियल की मलाई से मानसिक स्तर अच्छा रहता है, पाचन शक्ति, इम्यूनिटी को भी मजबूत बनाती है चंचल, और शरीर को ठंडक तो भाई देखो ये पहुंचाते ही पहुंचाते हैं और दिल के लिए भी बड़ी मुफीद होती है, वजन भी कम होता है, है ना?
पेट में गैस है, ऐंठन है, अपच है, कब्ज़ की समस्या है, ऐसी छोटी छोटी सी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे राहत मिल जाती है। और कई बार जो किडनी से संबंधित समस्याएं होती हैं उसके लिए भी चिकित्सक सलाह देते हैं कि आप नारियल का पानी पीजिए और उसके साथ अगर आप चाहें तो मलाई अगर उसमें है तो उसका भी सेवन कर लीजिए।
हम्म। बिल्कुल, और भाई ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है इसका सेवन करने से। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए नारियल की मलाई बहुत फ़ायदेमंद होती है क्योंकि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो काफ़ी कम होता है, डॉक्टर की सलाह से ही आप इसका सेवन करें। इसमें सैचुरेटेड फैट होता है तो दिल दुरुस्त रहता है और ये शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है और बुरे कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करती है।
और त्वचा पर इसे अगर आप लगाते हैं तो कील मुहासे, झुइयाँ, झुर्रियाँ, झाइयाँ, इनसे भी निजात मिलती है। टैनिंग और जो बढ़ती हुई उम्र है उसका रूखापन वो भी कम होता है। तो इस तरह से त्वचा की समस्याओं में भी बड़ा लाभ मिल जाता है। और गर्भवती महिलाएं भी अगर इसका सेवन करती हैं तो उनके लिए बड़ा सेहतमंद है, उनके अंदर जो पल रहा भ्रूण है उसे भी सेहतमंद रखता है ये।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल सही बात है। और जो नारियल की मलाई होती ना चंचल, उसमें नेचुरल मॉइस्चराइज़र होता है। जैसे जैसे आप एक चम्मच मलाई ले लीजिए, उतना ही उसमें नारियल पानी ले लीजिए और कुछ बूंदे गुलाब जल के मिलाकर आप इसको चेहरे पर लगा लीजिए तो आपका चेहरा जो है वो बड़ा खिला खिला सा लगेगा।
हम्म हम्म। यानी कि आप इसे त्वचा की बाहरी तौर पर भी रंगत ला सकते हैं और अगर इसका सेवन करते हैं तो फिर भी इसके फ़ायदे मिलेंगे।
हम्म।
वो जो ग्लो है आपकी स्किन पर निकल कर सामने आएगा, तो जो बढ़ती उम्र है उससे जब होने वाली झुर्रियाँ हैं उनसे छुटकारा मिल जाएगा।
बिल्कुल। और देखो आजकल सर्दियां हैं ना, तो सर्दियों में अगर पानी से हाथ धोने का मन नहीं करता है ना, नहाने लगेगा अरे कम धोना पड़े मुंह, तो उसमें अगर आप ये चीज़ लगा लेंगे तो जो आपको सर्दी से जो रूखापन आ जाता है कई बार, तो उसमें आपको भी बड़ा फ़ायदा मिल जाएगा।
तो हाँ हाँ हाँ, और ऐसे घरेलू नुस्खे कई बार हमें जब हमारे पास समय की कमी है या हमें लगता है कि कुछ आर्थिक समस्या है तो पार्लर जाने के खर्च जो हमारे ऊपर आ जाते हैं उनसे भी हम बच सकते हैं।
हम्म बिल्कुल।
तो एक छोटी सी होम रेमेडी ऐसी भी है कि दो चम्मच मलाई थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी लगाकर चेहरे पर इसे लगाएं और जब सूख जाए तो नारियल का पानी में एक रुई का फाया बनाकर उससे आप धीरे धीरे मुल्तानी मिट्टी और इसको निकाल दीजिए और चेहरा फिर कुनकुने पानी से धो लीजिए, तो भी चेहरे पर एक अलग निखार और चमक आ जाती है।
क्या बात है। और सनबर्न और रैशेज़ की जो परेशानी होती है वो भी दूर होती है। अगर सनबर्न में आप क्या करिए कि नारियल पानी से चेहरा धो लीजिए। अब नारियल की मलाई, उसमें एलोवेरा जेल और चुटकी भर हल्दी मिलाकर आप इसे लगाएंगे तो जो रैशेज़ पड़ जाते हैं वो भी ठीक होने लग जाते हैं। यानी कि नारियल की मलाई बड़ी काम की है ना।
आम के आम गुठलियों के दाम, है ना। ये तो वही बात हो गई कि भाई आपको सेहत को भी दुरुस्त रखेगी और आपकी सुंदरता को भी निखार के रखेगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल रूप जो है ना आपका निखरा निखरा लगेगा। हम बात करेंगे रूप के बारे में भी, क्योंकि गीत मंजरी का विषय ही हमारा रूप है। तो तन और मन दोनों में रूप होता है और दोनों का ही रूप सुंदर होना चाहिए।
हम्म।
तो हमारे सुनने वाले इस बारे में लिखते हैं कि तुम्हारा मन रत्नों की खान है, नंदन मन के परिजात पुष्प की तरह तुम्हारा रूप है, अपनी आंखों में बसा लूं ये दमकता हुआ सौंदर्य, मेरी धड़कनों का आज भी तेरे आने का, मेरी धड़कनों को आज भी तेरे आने का इंतज़ार है। हाँ, मुझे बेपनाह प्यार है। और ये इनकी स्वरचित पंक्तियां हैं, कहीं से इन्होंने ली नहीं है किसी कविता की।
जी।
तो बहुत बहुत बधाई, आपने बड़ी सुंदर पंक्तियां लिखी हैं।
जी। और देखिए, रूप एक ऐसा शब्द है कि संसार के कण कण में रूप समाया हुआ है। हमारी नज़र जहाँ भी पड़ती है उन सभी में रूप सौंदर्य की आभा मन को प्रसन्नता का आभास करा जाती है। बस वो दृष्टि, वो समझ हमारे अंदर होनी चाहिए।
बिल्कुल, प्रकृति की हर चीज़ में खूबसूरती है और उसका हर रंग अनुपम है। धरती से लेके अंबर तक, आकाश तक, अथाह सागर, हर जगह खूबसूरती है। ये है प्राकृतिक सुंदरता। लहलहाते वृक्ष हैं, लताएं हैं, या फिर नभ में उड़ते हुए सफ़ेद सफ़ेद बादलों की रुई जैसे होते हैं ना, वो जो लगते हैं, चहचहाते पंछी हों, झरने हों, नदियां हैं, सागर हैं, मचलती लहरों का संगीत है। ये लहरें जब बेकाबू होती हैं तो बड़ा सुंदर रूप ले लेती हैं और ऐसा रूप जो हर जगह हमें शीतलता का एहसास करवाता है।
इस रूप को रचने वाले का भी रूप सौंदर्य कितना मनमोहक है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। फिर उसी ने तो हम सभी को बनाया है और हर व्यक्ति को को रूपवान बनाया है। ऐसा रूप रंग जो रिझाता भी है और लुभाता भी है।
मंजरी जी, इस ज़िंदगी में हम बहुत सारे अनेक अनेक रूपों से गुजरते हैं, जो ज़िंदगी के रूप हैं, उतार चढ़ाव हैं, और इसी तरह से नर नारी के भी कई रूप होते हैं। नारी का कई बार हम अलग अलग रूप देखते हैं, कभी माँ, बहन, पत्नी, सखी के रूप में वो अपना अपना किरदार निभाती है। उसी तरह से नर यानी पुरुष भी पिता, भाई, पति, एक दोस्त के रूप में अलग अलग रूपों में अपना किरदार निभाता है। कहीं ममता है, प्यार की छाँव है, कहीं कहीं उनका व्यक्तित्व इन रूपों में निखर कर आता है हमारे सामने।
और वैसे ही कई बार कई तरह की बातों के भी कई रूप होते हैं, व्यवहार को भी कई रूप होते हैं, रिश्तों के भी कई रूप होते हैं। कभी वही मन को भाते हैं, कभी सुख की छाँव लुटाते हैं, कभी वही उम्र रूप मन को सुख दुख दे जाते हैं। किस रूप में ढलना है ये हमें भी सोचना होगा, ऐसा रूप अपनाए कि उसकी खुशबू फैलने लगे।
हमारे सुनने वाले लिखते हैं कि इस रूपवान में वो अरूप भी है और उनके रूप को देखना भी अपना ही दायित्व है। उसके दर्शन के बाद ही कोई अपना वास्तविक रूप देख सकता है, यानी ये ईश्वर के बारे में कहा जा रहा है। अन्यथा दृश्यमान जगत में तो मृग मरीचिका से ही भरे हुए रूप हमें दिखाई देते हैं।
बिल्कुल सही बात है। रूप, चेहरा, सुंदरता, सूरत, प्रकार, प्रकृति भेद, संरचना, स्वभाव और आकार सभी में है। रूप वाक्य में प्रयुक्त शब्द को कहते हैं, इसे पद भी कहा जाता है।
हम्म।
रूप जो हमें मिला होता है और दूसरा जो हम रूप को संवारने में चीज़ें उपयोग में लाते हैं, सुंदरता और निखर के आती है, यानी जो हमें प्राकृतिक रूप से मिला होता है वो और जो हम अपनाते हैं।
हम्म। बिल्कुल। और लेकिन कहते हैं ना कि रूप तो वही सुंदर है जो मन से भी सुंदर हो। रूप अपने संग कई भावों को, कई एहसासों को लेकर चलता है, जिसे साधना पड़ता है। रूप सर चढ़कर भी बोलता है, ऐसा भी कहा जाता है, और अहंकार भी हमारे अंदर ये कई बार ले आता है।
हम्म।
वहीं रूप में सादगी का कमल जैसा भी रूप खिलता है और रात की रानी जैसा भी रूप हमारा महकता है।
प्रकृति के असंख्य रूप हमारी वसुंधरा को सजाते हैं, उसमें नव जीवन का संचार करते हैं। उसमें से ऋतु का भी रूप होता है, चाहे वो बसंत ऋतु का रूप हो जिसे ऋतुराज कहा जाता है। इस रूप को हर कवि ने अपनी कविताओं में उतारा है। सभी वृक्ष लताएं नव पल्लव और नव कुसुमों से सजकर झूमने लग जाती हैं और इस रूप को देखकर दिल भी झूम उठता है।
इसी तरह से जो अन्य ऋतुएं हैं उनका भी रूप है। गर्मी की ऋतु जब आती है या शरद ऋतु जब आती है तो वो अपनी अपनी खूबसूरती लिए हुए आती हैं और हमारे जीवन में भी उनका रंग भर देती हैं। साफ नीला आकाश, चिलचिलाती धूप, सर्द हवाएं, कोहरे का नम रूप, और ऐसे समय में खिलते हैं अलग अलग तरह के अनगिनत पुष्प, और इन्हें देखकर, इस प्रकृति के सौंदर्य को देखकर हमारा मन भी प्रसन्न होता है और मचल उठ जाए। इस मोहक रूप को देखकर हमारी जो नेत्र हैं उनमें भी ठंडक पड़ जाती है। बिल्कुल सच है ना मंजरी जी कि धरती से आकाश तक, प्रकृति से जीवन तक रूप ही रूप समाया हुआ है और इस सौंदर्य के साथ हम अपनी उम्र भी गुजार रहे हैं और दिल को कई बार ये रूप छू जाता है और कई बार ये जो ऋतुओं का रूप है हमारे रूप पर भी असर दिखाता है। जब तेज़ हवाएं चलती हैं सर्दी की तो वो हमारे जो त्वचा है उसे खुश्क कर देती हैं और कहीं ना कहीं हमारे रूप का संतुलन जो है वो थोड़ा बिगड़ने लगता है। इसी तरह जब गर्मी अपने प्रचंड रूप में होती है तो वो हमारी त्वचा को झुलसा देती है। तो अपने रूप और सौंदर्य का ख्याल सभी रखें।
हम्म तो देखो चंचल हमारे संदेश में लिखते हैं कि लौकिक रूप अपने अवस्थाओं में रहने से विरही होता है, लेकिन इस विरही में रहने वाले उस अविरही के रूप के दीदार के बाद के रूप को भी सोचिए। प्रकृति तो भौतिक और नश्वर है, लेकिन इसमें ही अलौकिक के दर्शन का भी सौभाग्य है।
बिल्कुल, ये जो बातें हैं, अलौकिक रूप की बात की गई है, ये जो परमात्मा है, ईश्वर है, भगवान है, रब है, अल्लाह है, वाहेगुरु, कितने नामों से इसे हम जानते हैं, उसी के रूप की बात कही गई है।
हम्म।
और उसका रूप किसी ने यूँ देखा नहीं, हम अपने मन में उस रूप की एक कल्पना बनाते हैं, उसके दर्शन करते हैं और वाकई में वो रूप अलौकिक है।
हम्म।
और अगर हम अपने रूप की बात करें तो यहाँ हमारे सुनने वाले लिखते हैं कि रूप यानी बाहरी विशेषता पर हमें अपने स्वरूप को निखारना चाहिए, यही असली पहचान है। तो ये कर रहे हैं व्यक्तित्व को निखारने की बात। एक रूप है जो हमें, या रंग रूप जो हमें परमात्मा ने देकर भेजा है, जिस रूप में हम जन्मे हैं और एक व्यक्तित्व को हम निखार सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। तो अब समय बिल्कुल समाप्त हो चुका है, तो हम लोग अपने अपने सभी लोग मिलकर के सुंदर से रूप को निखारेंगे और लेते हैं SAKHI SAHELI कार्यक्रम से विदा। तो Manjari Verma और नमस्कार।
चंचल वर्मा का नमस्कार।
विविध भारती।